हलो फ्रेंट्स मैं हूं गॉर अब आप देख रहे हैं मारा चैनल रवनी इन्फोटेक और आज का जो वीडियो है वो है रेड्मी नोट 7 से रिलेटेड तो यहां पर आप देख सकते हैं कि रेड्मी नोट 7 में एक नया अपडेट आ चुका है यहां पर 10.2.7.0 का और यह काफ आप दो बॉक्स मुझे जो अपडेट मिला था वो था मिवाई 10.2.6.0 और मैंने उस वीडियो में आपको कहा था कि अगर आपको अपडेट से जूरी जनकारी चाहिए तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लापके पास रिटिमी का कोई भी डिवाइस हो तो मैं आपको बताऊंगा कि अपडेट आपको करना चाहिए या फिर नहीं तो आप देख सकते हैं कि साथ दिन के बाद लगवा यह फोन इंडिया में लॉंच हुआ है और सेल के बाद साथवा दी यहां पर आपको नय अपडेट देखने को मिल रहा है और उसके अंदर काफी कमाल के चीज़र था रेडमी नोट 7 प्रो रेडमी नोट 7 के अंदर रेडमी नोट 7 में नहीं मिला था तो उसे अपडेट के अंदर यहां पर देने का कोशिस क्या है तो अब आप देख सकते हैं कि यह जो अपडेट है 518 5 MB का है और यह अपडेट आपको सभी को नहीं मिला होगा यह आप partial update है यानि कुछ लोगों को मिलता है और यह आपको 11 या फिर 11 से लेके 2 बजे के 20 में आपको partial update मिलता है और जो लोग इस update को कर लेते हैं उसका जो update हुओ complete हो जाता है लेकिन जो लोग इस update को नहीं कर पाते हैं तो फिर यह update आपकी अपडेटर से गाइब हो जाएग कैसा है यह update और साथी साथ मैं आपको यह भी बता दूं कि कोई भी update को करने से पहले आप उसका review जरूर देख लें ताकि आपको समझ में आ जाए कि जो update में करने वाला हूं क्या हुआ हूँ हमारे device के लिए सही है कि नहीं कि बहुत बार ऐसा होता है कि हैं आप न्यू देखने को मिले Redmi Note 7 के अंदर तो वह सारा जो information में मैं next के वीडियो में इस phone को update करके आपको बता दूंगा कि क्या क्या नया changes आपको देखने को मिलता है और कैसा है new update का नया optimization साथी साथ यहां पर यहीं पर आपको low light का नया features देखने को मिल जाएगा जिस तरह से आप Gcam install कर जाएगा इस update के अंदर MIUI 10.2.7.0 के अंदर उमीर देख कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा कोई भी question हो तो आप comment section में comment कर सकते मैं इस update को complete करके यहां पर आपको review वीडियो दूंगा और आपको फिक समझना जाएगा कि यह update को करना चाहेगे या फिर नहीं तो चैनल रवली इन फोटेक